हेलो गाइज मैं हूँ नैना और ये है हमारा चैनल लखनवी कपल प्लीज हमारे लखनवी कपल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाईए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके बनाई अई मेरे चैनल का नाहा है कमी कपल मैं कुछ आपके लिए यूदिक सब्स्राइग इस असतरी किया करने करें आइन मैं आपके लिए एक यूदिक से सबजी लेकर रही हूं जो की काउं से आई थी तो मैंने उसको बनाया तो प्रमें शोचा क्यों अपने आया पर देक्षा करों दोस्तों यह एक तरह की भूईयां ही है उन पेड़ों में यह डाल एक निकलती है जो डाल की सब्जी बनती है गाउं में बहुत ही प्यारी सब्जी बनती है इसकी यह सबसे अलग चीज और यह बहुत प्यारी चीज है वह बहुत ही अच्छी बनती है तो आज हम इसकी सब्जी बनाते हैं और देखते हैं कैसी बनती है डाल की घुईया भी कहते हैं तो आईए चलिए इसको छीलते हैं इसको कल मैं गाउं गया था अपने गाउं से लेकर आया हूं और इसको छील लेते हैं फिर इसकी सब्जी बनाते हैं इसको नॉर्मल ऐसे ही छी रियो पर आँ जाती है कुछ नहीं होता है कुछ नहीं होता ऐसी इस कलरl का ही हो अगया पर ऐसे पूरी छूल जाईगी प्रपर इसको आपसे चिल लीजिए बड़िया से अब यह चिल गई पूरी इसको अब हम लोग काट लेते हैं आप किसी भी शेप में काट सकते हैं अब आप अब अब करते हैं वैसे कर सकते हैं अब कर अब कर आब कर अब परन्तुटोर स्याउना शर्मेरी छक्राइब जरिए म्नलदी खी सेसंगर जर्मेगल जुर्मेजुन अब ये कट लिया है और ये कट के तयार हो गया है इसको बढ़िया से धो लेंगे पानी से और उसके बाद अब हमने इसको दो कर लिया पानी में बढ़िया से इसको दो लेंगे 5-6 बार कम कर दोने के बाद इसके अब बनाने के तैरी करते हैं बनाने के लिए में चाहिए दो बड़ी प्याज कट हूए दो हरी मिर्ची बड़ी कठी हुई और हींग असरफेटिटा और यह अपना हो गया अजवाइन थोड़ी सी एक चमच एक चमच हमको हल्दी पाउटर सही है एक चमच धन्या और नमक स्वादिनुस्वार से बेसिक चीजें इसमें कुछ आपको अलग नहीं करना है जैसे आप स जारी करते हैं इसको बनानेगी तो अब कड़ाई में तेल गरम कर लिया है इसमें कड़वा तेल यूज करते हैं और अब डालते हैं सबसे पहले हींग उसके बाद अजवाइन डालते हैं कशेश्ञ गोड़ास अरह इसमें हली मिस्ट डालते हैं और यह विया करते हैं और अब जालते हैं बारे कटे हैं और बारे कटे हैं और बारे कटे हैं और इस प्रैच को बढ़िया से गोर्डन ग्राम कर लेंगे अब हमारे प्याज बोल्डन ब्राउन रोग चुके हैं जैसे कि देख सकते हैं आप सब लोग और अब हम इसमें डालते हैं मसाले और यह अपनी कटीवी अरवी ग्राइज ढाल्बी दालेंगे धनिया और नमत इसको बढ़िया से लीक्स कर देंगे बढ़िया से अच्छे से मिलाने के बाद इसको ढ़क के रखेंगे और इसमें पानी भी पड़ेगा इसको धीमी आज भी कमसे हम 20-25 मुट तक पकाना है चलिए 20-25 मुट बाद मिलते हैं यह देखिया हमारी सब्जी रेटी है जो कि बहुत प्यारी सब्जी बनी है आप देख सकते हैं लोगों से शेर कीजएगा और प्लीज सब्सक्राइब कीजएगा बाबाहाई मिलते हैं नेक्स वीडियो माँ अर पकाना है आप बाद मिलते हैं तेख रेखिया दना उन्ड़ी भी सब्सकाराइब काना उन्म बाद इक्नाक झालओाझा रेखिया धकीजएगा